चुनावी माहौल में बिहार की एक ऐसी सीट है जो राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा का विषय बनी हुई है और बिहार की वो सीट है पूर्णिया की। और पूर्णिया से जिसका नाम जुड़ रहा है चर्चा के लिए वो है pappu yadav का नाम। दरअसल अपराध और सियासत में बराबरी से नाम जिनका लिया गया वो pappu yadav, और वो pappu yadav अपनी सियासी पारी को कांग्रेस के मोड़ तक ले आए हैं। उन्होंने अपनी पार्टी जन अधिकार पार्टी का विलय कांग्रेस पार्टी में कर दिया इस उम्मीद के साथ कि purnea seat जो उनकी पसंदीदा सीट है, यहां से वो कांग्रेस पार्टी के टिकट पर इस बार का लोकसभा चुनाव लड़ते दिखाई देंगे। लेकिन इसके पहले जो कुछ सियासी घटनाक्रम हुआ था वो उनके आड़े आ गया। दरअसल बताया यह गया कि अब कांग्रेस पार्टी के टिकट पर वो चुनाव नहीं लड़ पाएंगे क्योंकि आरजेडी के साथ जो सीटों का बंटवारा हुआ है कांग्रेस का, उसमें पूर्णिया, मधेपुरा और सुपौल की सीट कांग्रेस को मिली ही नहीं। और उधर आरजेडी ने अपना दांव चल दिया और आरजेडी में शामिल हुई bima bharti को उन्होंने पार्टी का सिंबल दे दिया, उम्मीदवार बनाकर उसे मैदान में उतार भी दिया। ऐसे में पूर्णिया में ही घिर गए pappu yadav, जहां वो दावा कर रहे थे कि मर जाएंगे लेकिन पूर्णिया नहीं छोड़ेंगे। लेकिन अब उस सीट पर lalu yadav ने bima bharti को उतार दिया है, जो जनता दल छोड़कर आरजेडी में शामिल हो गई। नीतीश की सरकार में मंत्री तक रही थी bima bharti. जब लालू प्रसाद यादव की पार्टी में आई तो पूर्णिया से वो लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए अब लालटेन लेकर मैदान में उतरेंगी। लेकिन खास बात यह कि आखिर ऐसा क्यों हो गया, इसके पीछे का सियासी घटनाक्रम ये जो बताया गया वो ये कि lalu yadav ने pappu yadav को सजेस्ट किया था कि अगर उन्हें पार्टी का मर्जर करना ही है तो क्यों ना वो आरजेडी में कर दें और फिर अपनी पसंद की सीट से चुनाव लड़ लें, चाहे पूर्णिया, मधेपुरा या फिर सुपौल की। लेकिन pappu yadav ने साफ इनकार कर दिया और lalu yadav को मना कर दिया। लेकिन एक वक्त ऐसा भी था, सियासत के गलियारों में चर्चा यह भी थी कि lalu yadav का सियासी उत्तराधिकारी pappu yadav हो सकता है। तो वो आरजेडी के लालू प्रसाद यादव के इतने विश्वस्त और करीबी भी थे। लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि pappu yadav ने लालू प्रसाद यादव की बात नहीं मानी और कांग्रेस में शामिल हो गए। हालांकि कांग्रेस की सांसद भी रही हैं उनकी पत्नी रंजीत, और ऐसे में क्या यह उसका प्रभाव था, यह खुद pappu yadav जानते हैं। लेकिन बड़ा सवाल यह कि क्या lalu yadav को साफ मना कर देने का खामियाजा pappu yadav को भुगतना पड़ रहा है, क्योंकि जिस सीट से उन्होंने दावेदारी पेश की, कांग्रेस पार्टी ने तो वो सीट अपने पाले में ली ही नहीं, वो सीट आरजेडी के पाले में चली गई और आरजेडी ने अपना उम्मीदवार वहां bima bharti को बना भी दिया है। ऐसे में अपने चक्रव्यूह में pappu yadav बुरी तरह से फंसते दिखाई दिए।